बिग बॉस सत्रह में एक तरफ जहां प्रतियोगी गेम खेलने की पूरी कोशिश कर रहे हैं, वहीं दूसरी ओर मेकर्स ने भी प्रतियोगी की जिंदगी के साथ खिलवाड़ करने में कोई कसर नहीं छोड़ी है। जहां पहले बिग बॉस सत्रह के मेकर्स ने ईशा मालवीय और अभिषेक कुमार की निजी जिंदगी का खुलासा किया था, वहीं इन दिनों Munawar Faruqui की निजी जिंदगी चर्चे में है। अब प्रिंस नरूला ने बिग बॉस सत्रह में प्रतियोगी की निजी जिंदगी का मजाक बनाए जाने पर नाराजगी जताई है। उन्होंने पोस्ट शेयर कर मेकर्स को आड़े हाथों भी लिया है। प्रिंस नरूला ने बिग बॉस सत्रह के मेकर्स को सलाह दी कि वे प्रतियोगियों के साथ ठीक से गेम खेलें और उनकी निजी जिंदगी का मजाक न बनाएं। प्रिंस नरूला ने अपने पोस्ट में लिखा, तो चलिए बताते हैं कि बिग बॉस इस साल अच्छा प्रदर्शन क्यों कर रहा है। आप कंटेंट के लिए किसी की निजी जिंदगी का मजाक उड़ाएंगे, फिर यह शो कौन खेलेगा? कौन खेल रहा था विकास, Munawar Faruqui और अभिषेक ने उन्हें उड़ा दिया। फिर आप कहते हैं खेलो। पिछले कुछ सीजन से आपने लोगों की निजी जिंदगी का मजाक उड़ाया है। इससे कोई भी आम इंसान डिप्रेशन में जा सकता है, गलत कदम उठा सकते हैं। शो को शो की तरह ट्रीट करें। आपको बता दें कि प्रिंस नरूला से पहले अली गोनी और अभिषेक मल्हार ने भी Munawar Faruqui का समर्थन किया था और उनकी निजी जिंदगी का मजाक बनाने वाले मेकर्स को बेनकाब किया था।